प्रेज लॉर्ड। आज के मनन का हमारा विषय है संत मत्ती के सुसमाचार अध्याय छह पद संख्या सात से पंद्रह तक। प्रार्थना करते समय गैर यहूदियों की तरह रट नहीं लगाओ। वे समझते हैं कि लंबी लंबी प्रार्थनाएं करने से हमारी सुनवाई होती है। उनके समान नहीं बनो, क्योंकि तुम्हारे मांगने से पहले ही तुम्हारा पिता जानता है कि तुम्हें किन किन चीजों की जरूरत है। तो इस प्रकार प्रार्थना किया करो। स्वर्ग में विराजमान हमारे पिता, तेरा नाम पवित्र माना जाए, तेरा राज्य आए, तेरी इच्छा जैसे स्वर्ग में वैसे पृथ्वी पर भी पूरी हो। आज हमारा प्रतिदिन का आहार हमें दे, हमारे अपराध क्षमा कर, जैसे हमने भी अपने अपराधियों का क्षमा किया है। और हमें परीक्षा में नहीं डाल, बल्कि बुराई से बचा। यदि तुम दूसरों के अपराध क्षमा करोगे तो तुम्हारा स्वर्गिक पिता भी तुम्हें क्षमा करेगा। परंतु यदि तुम दूसरों को क्षमा नहीं करोगे तो तुम्हारा पिता भी तुम्हारा अपराध नहीं क्षमा करेगा। क्रिस्त में प्यारे भाई और बहनों, आज हम सब लोगों के लिए सुपरिचित बाइबल का भाग मनन के लिए विषय बना है आदर्श प्रार्थना, सबसे उत्तम प्रार्थना। जब शिष्यों ने प्रार्थना सिखाने की मांग रखी तो प्रभु ने अपने शिष्यों को यह प्रार्थना सिखाई, जिस पर प्रभु के नाम की स्तुति है, पाप क्षमा है, पाप याचना है एवं अपने प्रार्थनाओं की मांग भी है। लेकिन इस प्रार्थना में एक मुख्य बात यह है कि यहां पर द फोकल पॉइंट प्रभु है, ईश्वर है, ईश्वर से जुड़ी बातें हैं। ऐसा नहीं है कि प्रभु मुझे ये दिया जाए, ये दिया जाए, ये दिया जाए, ये दिया जाए। जहां पर हमारा फोकस अक्सर हम ही होते हैं, यहां पर इस प्रार्थना का फोकस हमारा प्रभु होता है। प्यारे भाई और बहनों, क्या हमारे प्रभु हमारी जरूरतों को नहीं समझते हैं?
वे समझते हैं। तो इसलिए हमें बार बार हमारी ज़रूरतों को उनके सामने रखने की ज़रूरत होती है? शायद नहीं। फिर भी हम मानव होने के कारण अक्सर प्रभु के सामने गिड़गिड़ाते हुए गिड़गिड़ाते हुए यही प्रार्थना करते हैं कि प्रभु हमें ये दीजिए, ये दीजिए, ये दीजिए, ये दीजिए। तो इन तमाम प्रार्थनाओं में एक चीज़ हम छूट जाते हैं, वो है ईश्वर, हमारा प्रभु, जिस पर हमारी आस्था है और हमारा अस्तित्व है। प्रार्थना क्या होती है? प्रार्थना ईश्वर से एक संबंध जोड़ने का एक अवसर है। प्रार्थना आज के टर्म्स में अगर बताया जाए, it's a WhatsApp chat. It's a WhatsApp chat with someone whom really specially care. इस प्रकार का एक अटूट रिश्ता है। God not high up in the heavens, प्रभु जो हमसे बहुत ही दूर है, ऐसे इस व्यक्ति के साथ में हमारा संबंध जोड़ने को प्रार्थना नहीं कहा जा सकता है। इसलिए प्रभु ने हमें इस प्रकार सिखाया है, हे हमारे पिता, अब्बा, अब्बा पिता। अब्बा का ट्रांसलेशन मैं अक्सर आप सबों के सामने साझा किया हूं, डैडी, पापा, पिताजी। इस तरह सा वन टू वन रिलेशन, यही प्रार्थना होती है, मनुष्यों को जोड़ने का एक जरिया प्रार्थना। और इस पर जैसे मैंने कहा, ईश्वर के नाम की स्तुति है, महिमा है। इस पर पाप क्षमा के लिए याचना है, पाप क्षमा भी है, और साथ ही साथ सप्लिकेशंस, हमारी अर्जियां भी है। प्यारे भाई और बहनों, कैसे प्रार्थना करनी चाहिए? सबसे उत्तम प्रार्थना क्या है? ये बहुत ही सब्जेक्टिव बात है। क्या हम जोर जोर से चिल्ला के प्रार्थना करने से सब कुछ हमारी प्रार्थनाएं सुनवाई होती है? कि हम बंद दरवाजे के अंदर बैठकर प्रभु को प्रभु को महसूस करते हुए उनके समय, उनके पास समय जो बिताते हैं, वो प्रार्थना में कम शक्ति है?
मेरे भाई और बहनों, एक बात जरूर मैं आप सबों से कहना चाहूंगा, we are no one to जज prayers. दो चीजों पर मैं हमेशा सबों से यही कहता हूं, किसी के विश्वास पर हम उंगली ना उठाए, कोई जजमेंट ना करे, और किसी की प्रार्थना में भी हम उंगली ना उठाए। ऐसा ना हो कि कहे कि मेरी प्रार्थना सबसे अच्छी है और उसकी बुरी नहीं, उसकी बुरी है, सही नहीं है। कौन है हम? उस व्यक्ति किस प्रकार अपने ईश्वर के साथ में संबंध जोड़ते हैं, उसकी परिभाषा क्या आप कर सकेंगे? आप उसको जज कर सकेंगे? नहीं, कदापि नहीं। वन टू वन कॉन्वर्सेशन, व्यक्तिगत प्रार्थना, एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के साथ में जिस तरह से संबंध बनाते हैं, उसी प्रकार प्रार्थना भी एक व्यक्ति ईश्वर के साथ संबंध बनाते हैं, उसी को हम प्रार्थना कहते हैं। प्यारे भाई और बहनों, प्रभु ने जो प्रार्थना हमें सिखाई है तो यूं ही नहीं सिखाई है। ये प्रार्थना हमारी तमाम प्रार्थनाओं का समावेश है। और इसलिए जब हम अक्सर ये सोचते हैं कि हम किस प्रकार प्रार्थना करें, यही प्रार्थना को दोहराया जाए, हे पिता हमारे। दुनिया में सबसे ज्यादा कहे जाने वाली यही प्रार्थना है। हमारे देश में तो ना सिर्फ ईसाइयों को ये प्रार्थना आती है, अनेक लोगों को ये प्रार्थना आती है। कॉन्वेंट एजुकेटेड काफ़ी लोग इस प्रार्थना को जानते हैं और वो अपने आप को इससे रिलेट भी कर सकते हैं। ईश्वर को अब्बा पुकारते हुए उनके साथ में संबंध जोड़ने का, संबंध साधने का एक जरिया है प्रार्थना। प्रभु हम सबको भी ईश्वर को अपने पिता मानकर उनके साथ वन टू वन रिलेशन बनाने के लिए अनुग्रह प्रदान करे। आमीन।